नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बायोलॉजी से थर्टी क्वेश्चन का सेट नंबर थ्री देखेंगे। दोस्तों, सभी क्वेश्चन 2018 के ग्रुप डी के पेपर से लिया गया है, इसलिए दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि आपके आगे आने वाले ग्रुप डी एग्जाम के लिए ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। दोस्तों पहला प्रश्न है, दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, लैक्टिक अम्ल। दोस्तों साइट्रिक अम्ल किसमें पाया जाता है? साइट्रिक अम्ल संतरा में पाया जाता है। फॉर्मिक अम्ल चींटी या बिच्छू के डंक में पाया जाता है, चींटी या बिच्छू के डंक में पाया जाता है। टार्टरिक अम्ल इमली में पाया जाता है। तो सभी पॉइंट को ध्यान रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, पौधे में फ्लोएम किसके परिवहन के लिए उत्तरदायी है? पौधे में फ्लोएम किसके परिवहन के लिए उत्तरदायी है? भोजन के परिवहन के लिए उत्तरदायी है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, नारियल के छाल का निर्माण किस ऊतक द्वारा होता है? नारियल के छाल का निर्माण स्क्लेरेन्काइमा ऊतक के द्वारा होता है। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, स्क्लेरेन्काइमा, जो नारियल के छाल का निर्माण स्क्लेरेन्काइमा ऊतक द्वारा होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, जीव विज्ञान में डीएनए का पूर्ण रूप क्या है? डीएनए का पूर्ण रूप डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड है। डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड जो डीएनए का पूर्ण रूप है। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रोटीन किसका एक अभिन्न अंग है? प्रोटीन किसका एक अभिन्न अंग है? तो दोस्तों एंटीबॉडी, एंजाइम, कोशिका झिल्ली, इनमें से सभी हो जाएगा। Option number D, protein, antibody, enzyme, कोशिका झिल्ली सभी का एक अभिन्न अंग है, ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है, मानव शुक्राणु में कितने गुणसूत्र मौजूद है? मानव शुक्राणु में कितने गुणसूत्र मौजूद है? तेईस गुणसूत्र मौजूद है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, देखते हैं, प्राणी वर्गीकरण का पदानुक्रम निम्न में से कौन सा है? प्राणी वर्गीकरण का पदानुक्रम निम्न में से कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही, संघ, वर्ग, गण, कुल, वंश, प्रजाति, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, जीव जगत का पांच वर्गों में वर्गीकरण किसने किया था? जीव जगत के पांच वर्गों का वर्गीकरण विटकर ने किया था। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, सिस्टेमा नेचुर, यानी सिस्टेमा नेचुर किसके द्वारा लिखा गया है? तो सिस्टेमा नेचुर लीनियस के द्वारा लिखा गया है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, किसका शरीर कोशिका के दो परतों से बना होता है? किसका शरीर कोशिका के दो परतों से बना होता है? सिलेंट्रेटा। सिलेंट्रेटा जो है, सिलेंट्रेटा के शरीर कोशिका के दो परतों से बना होता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, केचुआ इनमें से किस जंतु प्रजाति से संबंध है? केचुआ इनमें से किस जंतु प्रजाति से संबंध है? एनिलिडा। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, एनिलिडा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन केवल समुद्र में पाए जाने वाले मछली है? निम्न में से कौन समुद्र में पाए जाने वाले मछली है? Star fish. Star fish option number D सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। पक्षियों में कितने कक्षीय हृदय होते हैं? पक्षियों में चार कक्षीय हृदय होते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, चार कक्षीय हृदय पक्षियों में पाए जाते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। शरीर के किस भाग में पीत रस यानी बाइल जूस का उत्पादन होता है? शरीर के किस भाग में पीत रस यानी बाइल जूस का उत्पादन होता है? यकृत। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। मानव में भोजन और हवा के लिए समान मार्ग है। मानव में भोजन और हवा के लिए समान मार्ग ग्रसनी है। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ग्रसनी। अगला प्रश्न देखते हैं। मानव शरीर का पीएच स्तर कितना होता है? मानव शरीर का पीएच स्तर कितना होता है? सेवन पॉइंट जीरो से सेवन पॉइंट एट होता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। सफ़ेद रक्त कण का मुख्य कार्य क्या है? सफ़ेद रक्त कण का मुख्य कार्य शरीर में संक्रमण से बचाना है। शरीर में संक्रमण से बचाना सफ़ेद रक्त का मुख्य कार्य है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। मनुष्यों के समान स्पंदन दर यानी पल्स रेट क्या है? मनुष्यों के समान स्पंदन दर सत्तर से अस्सी बीट पर मिनट है। तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा, सत्तर से अस्सी बीट पर मिनट मनुष्यों के समान स्पंदन दर है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। डायलिसिस की प्रक्रिया किससे संबंधित है? डायलिसिस की प्रक्रिया किससे संबंधित है? गुर्दा यानी किडनी से। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। सामान्य आँख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या है? सामान्य आँख के लिए स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पच्चीस सेंटीमीटर है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं। दो अस्थियां एक दूसरे से किसी अन्य संयोजी ऊतक द्वारा जुड़ी हो सकती है, जिसे क्या कहते हैं? दो अस्थियां एक दूसरे से किसी अन्य संयोजी ऊतक द्वारा जुड़ी होती है, जिसे क्या कहते हैं? तो स्नायु कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। इंसुलिन द्वारा किस बीमारी का उपचार किया जाता है? इंसुलिन द्वारा किस बीमारी का उपचार किया जाता है? मधुमेह। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, मधुमेह। अगला प्रश्न देखते हैं। लैंगरहैंस के आइटलेट्स, लैंगरहैंस के आइटलेट्स किस मानव अंग में पाए जाते हैं? तो अग्नाशय में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी से सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। खट्टे फलों का एक समृद्ध स्रोत का माना जाता है। खट्टे फलों का समृद्ध स्रोत माना जाता है विटामिन सी को। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा आयरन का सबसे प्रचुर स्रोत है? आयरन का सबसे प्रचुर स्रोत हरी सब्जियां हैं। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
डीपीटी के उपयोग से रोकथाम किसकी होती है? डीपीटी के उपयोग से रोकथाम किसकी होती है? डिप्थीरिया की होती है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट किसका उपचार करता है? ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट किसका उपचार करता है? आँखों का। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आँखों का उपचार करता है। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखते हैं। बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी क्या कहा जाता है? बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी को क्या कहा जाता है? क्वाशियोरकर कहा जाता है। क्वाशियोरकर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। स्कर्वी रोग किसके कारण होता है? तो स्कर्वी रोग दोस्तों विटामिन विटामिन सी के कारण होता है। बेरी बेरी विटामिन बी के कारण होता है। रिकेटस विटामिन डी के कारण होता है। तो सभी पॉइंट को ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं। किसकी दोस्तों किसकी कमी के कारण रक्ताल्पा एनीमिया रोग होता है? किसकी कमी के कारण रक्ताल्पा एनीमिया रोग होता है? तो फॉलिक अम्ल, विटामिन बी बारह, लोहा उपयुक्त सभी के कारण रक्ताल्पा एनीमिया रोग होता है। तो सभी पॉइंट को ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, हाइड्रोफोबिया किसके कारण होता है? हाइड्रोफोबिया किसके कारण होता है? तो रेबीज का विषाणु के कारण होता है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर लेकर आएंगे अगले वीडियो में तीस क्वेश्चन के साथ प्रैक्टिस सेट नंबर फोर। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। जय हिंद।